और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में, तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना।
मुख्यमंत्री जी ये बात कहने का प्रयास कर रहे थे, पढ़े लिखे लोग सब समझ रहे हैं इस बात को।
हाँ। हम्म।
जो बैकवर्ड समाज है वो कहाँ, जैसे
जी जी हैं, वो भी कह रहे हैं कि हम महिलाओं के कहीं ना कहीं अपमान बर्दाश्त नहीं कर।
इस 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 सब को हम नहीं जानते हैं, हटाइए इस सबको।
अच्छा, Rambhadrachary हैं, वो बार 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 हर
लफांदर देखिए को वो बिल्कुल गांवटी भाषा में बोले ताकि गांव गांव के लोग बिल्कुल जो बिल्कुल रूट लेवल पे जो लोग बैठे हुए हैं वो लोग भी इस बात को, जी को, भगवतिया देवी को, ऐसी महिलाओं को घर से उठा करके, गलियों से उठा करके उन महिलाओं को सदन भेजने का काम किया।
बिहार की राजनीति में खलबली मच चुकी है। देखिए, आपको बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar जिस तरह से सदन में बात रख रहे थे महिला उत्थान की और जनसंख्या नियंत्रण पर बात रख रहे थे, उन्होंने समझाने का प्रयास किया, कोशिश किया जाए कि जनसंख्या नियंत्रण जो है काफ़ी बढ़ रही है, जिसके कारण बेरोजगारी, महंगाई, तमाम सारी चीज़ों को समझाने का प्रयास कर रहे थे। लेकिन उनकी जो बयान है उस बयान को तोड़ मरोड़ के लोग पेश कर रहे हैं। जैसे कि बता दिया आपको, गोदी मीडिया के लोग भी इस तरह से पेश कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्री हैं Ismrti Irani, तमाम तरह के बता, बता रहे हैं कि Nitish Kumar को माफ़ी मांगनी चाहिए, महिलाओं के लिए अब अब समय नहीं रहा, इनका उम्र बीत गया, तमाम तरह की बातें हो रही है। लेकिन इस बीच में हम बात करेंगे, Santosh Renu Yadav जी हैं जो तेज प्रताप यादव के बेहद करीबी हैं और डी एस एस के प्रधान महासचिव हैं। हम बात करेंगे कि Nitish Kumar जी के बयान जो है इन दोनों काफ़ी लोगों में बता रहा है कि Nitish Kumar का उम्र काफ़ी हो गया है और इस तरह का महिलाओं के लिए बेतुका बयान देना।
Ismrti Irani जी कह रही हैं कि उम्र हो गया,
हम्म
तो उनके लायक हमको तो लगता है कि उम्र है ही है।
हम्म
Ismrti Irani जी, आपको तो नीतीश जी देख ही सकते हैं बढ़िया से, और देखबो किए होंगे भाई, पार्लियामेंट में दोनों लोग साथे भी रहे हैं तो एक एक दूजे के लिए आमने सामने तो होवे किए होंगे। तो अब Nitish Kumar जी की उम्र नहीं रही, आप बोल रही हैं तो चलिए मानिए लिए हम, चूँकि आप Nitish Kumar जी को बढ़िया से जानी होंगे और अक्सर नेताओं को आप बढ़िया से जानती हैं। आपका परखने का जो तरीका है ना Ismrti Irani जी, बहुत अच्छा है, है ना। और जो आपका गुब्बारा जो है, गुब्बारा अथी वाला, गुस्सा वाला, वो अवह्य फूटेगा। मणिपुर में जब बेटियों को नंगा परेड कराया गया उस समय तो आपका गुब्बारा थोड़े फूटेगा, उस समय आपका गुब्बारा एकदम बिल्कुल बढ़िया से एकदम संतुलित रहेगा ना, हैं? जब बिल्किस बानो प्रकरण जब आता है तब तो आपका गुब्बारा ठीक ठाक रहेगा। मनीषा वाल्मीकि प्रकरण आएगा तब तो आपका गुब्बारा ठीक ठाक रहेगा। जब यही बिहार विधान बिहार विधानसभा में एस सी एस टी समाज की सम्मानित विधायिका को कपड़ा फाड़ करके अपमानित किया जाता है, तब तो आपका गुब्बारा ठीक ठाक रहेगा। अब आपका गुब्बारा फूटा है तो आपका गुब्बारा जो फूटा है ना, उसमें प्रदूषित गैस था, आपके स्वास्थ्य के लिए बढ़िया हुआ है। और हम लोग आपका स्वास्थ्य ठीक करने के लिए आपको ऐसे ऐसे वक्त दे करके आपका गुब्बारा फुटवाते रहेंगे।
बाल विकास महिलाओं के लिए मतलब उत्थान के लिए Ismrti Irani काम करे देश में।
मैंने कौची उत्थान कर दी, क्या उत्थान इन्होंने किया आज तक?
महिला सशक्तिकरण उनका पहला नाम लोग भी।
वो अपने तो बरियार हो गई हैं, महिला कहाँ बरियार हुई? महिला तो यही स्थिति है कि पार्लियामेंट के सामने महिला को बाल पकड़ के पीटा जा रहा है। वो महिला को जो देश की ताज में चार चांद लगाई है मेडल जीत करके, साक्षी मलिक, विनेश फोगाट, ये क्या बोलेंगी? ये क्या बोलेंगी? ये और गोदी मीडिया के लोग बोलने का अधिकार भी रखा है क्या? अधिकार भी बचा है क्या? लोक लाज बचा है क्या इन लोगों का, जो जिससे लोग बोलेगा? अरे तो यहाँ अभी अब अभी वहाँ पे पार्लियामेंट में केंद्र सरकार की तरफ से महिलाओं के आरक्षण की कुछ बात आई थी, सीटों के आरक्षण में, वहाँ पे सब फेयर लवली वाला के लिए दे दिया गया सीट।
हाँ। हम्म
उस पर कहाँ कुछ बोली कि हाँ, जैसे गोबर ठोकने वाली भी हमारी जो जो महिला है, जैसे लालू प्रसाद यादव जी ने मुनि रजक जी को, भगवतिया देवी को, ऐसी महिलाओं को घर से उठा करके, गलियों से उठा करके उन महिलाओं को सदन भेजने का काम किया।
हम्म हम्म
ये थोड़े भाजपा वाले करेंगे। भाजपा वालों को तो चाहिए कि कौन लिपस्टिक एकदम बढ़िया से मार ले है, कौन फेयर लवली एकदम सही यूज किया है, कौन आईब्रो बनेले है, वो महिला चाहिए भाजपा वालों को।
तू करे महिलाओं का हम तो अपमान बर्दाश्त नहीं करेंगे।
हाँ तो, तो अपमान बर्दाश्त नहीं करेंगे तब तो आपको, जैसे वहाँ पे मणिपुर की जो सरकार है, मणिपुर की सरकार से आपको इस्तीफा ले लेना चाहिए था, हैं? मणिपुर की सरकार को आपको गिरा देना चाहिए था। जिस मणिपुर में बेटियों को नंगा परेड कराया गया, वो बेटियों को जिनके पति देश की सरहद में अपना सीना तान करे खड़ा रहते हैं, कहाँ चले गए थे आप? कहाँ आप थे उस समय? हैं? जब बेटियों का अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकते तो नरेंद्र मोदी जी की पत्नी का अपमान आप कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं? हैं? बात करते हैं आप,
लेकिन संतोष जी, इस तरह से मुख्यमंत्री जी का बयान जो है वो कहीं ना कहीं लोग बता रहे कि गलत है महिलाओं के प्रति।
कहीं से कोई गलत नहीं है। मुख्यमंत्री जी ये बात कहने का प्रयास कर रहे थे, पढ़े लिखे लोग सब समझ रहे हैं इस बात को।
हाँ। हम्म
जो बैकवर्ड समाज है वो कहाँ जैसे मैंने हल्ला कर रहे हैं, एस सी एस टी समाज है कहाँ हल्ला कर रहे हैं, ये जैसे माइनॉरिटी समाज है कहाँ हल्ला कर रहे हैं, या जो समाज समाजवादी विचारधारा के लोग हैं वो कहाँ हल्ला कर रहे हैं? हल्ला कर रहे हैं भाजपाई लोग, संघी लोग, मनुवादी लोग, ये लोग हल्ला कर रहा है।
जैसे उन्होंने कहा कि अब समाज की बेटियां अब समझदारी अब दिखाती है, अवेयरनेस आया है, जागरूकता आया है बेटियों में, मैच्योर हुई हैं बेटियां जनसंख्या नियंत्रण को लेकर के।
हम्म मैच्योर हो गई है। हम्म
और जैसे पहले होता था कि हाँ भाई बंध्याकरण कराओ, ये कराओ, वो कराओ, पुरुष नसबंदी कराओ, होता था ना पहले।
हम्म हम्म
लेकिन अब जो है, अब उससे क्या होता था, शरीर पे भी इफेक्ट पड़ता था, शरीर के लिए भी नुकसानदेह था ना वो।
हम्म जी जी।
लेकिन अब बेटियां जो है जागरूक हुई है और बेटियां अब मैं जैसे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के तहत भी अब जैसे जो जनसंख्या नियंत्रण है उस पर कंट्रोल कर लेती हैं।
हम्म
ये वो ये कहना चाह रहे थे, लेकिन अब इन बातों को वो बिल्कुल गांवटी भाषा में बोले ताकि गांव-गांव के लोग बिल्कुल जो बिल्कुल रूट लेवल पे जो लोग बैठे हुए हैं वो लोग भी इस बात को आसानी से समझ जाएं।
हम्म।
अब म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग जो हमने कहा, कितने लोग समझेंगे गांव में? तो इन्हीं बातों को आपसी समझदारी है ना,
लेकिन लेकिन एक एक सवाल है कि महिला विकास मंच की मीना मानवी जी हैं, वो भी कह रहे हैं कि हम महिलाओं के कहीं ना कहीं अपमान बर्दाश्त नहीं कर।
इस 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 सब को हम नहीं जानते हैं, हटाइए इस सबको।
अच्छा, Rambhadrachary हैं, वो बार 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 हर बात में जुबान काटने की बात कर, Nitish Kumar की जुबान की बात काटने की बात कर रहे हैं, फिर बात कर दिए Nitish Kumar की जुबान काटने की बात।
लफांदर देखिए, लफांदरा चार्ज, लफांदरा चार्ज है, लफांदरा चार्ज है, ठीक है। साधु संत मैंने काटा कुटी की बात करेगा? साधु संत तो वो ना जी, सोना सज्जन साधु जन टूटे जुरे सौ बार, दुर्जन कुंभ कुम्हार के कही धका दरार।
हम्म
साधु सज्जन और सोना ये लोग तोड़ने फोड़ने की बात करेगा, है?
काटने की बात कर रहे हैं, हर बात में काटना है।
ये सब काटने कूटने की बात करेगा। अरे ये तो इसको समाज को जोड़ना चाहिए।
हम्म
तो ये साधु है, लंठ है एक नंबर का ही, लफंदरा चार्ज एक नंबर का लंठ है ही। Nitish Kumar का जीवन जवान काटेगा, टिकिया काट के अब बेलमुंड कर देंगे तोरा हम, चिंता है तुरे? तो हमारे मुख्यमंत्री का तू जवान तू काटेगा तू? आओ तो आओ, तोरा नसवा पकड़ के पिलसवा सना खींच के हम खा गए तो फिर तू कह देना गधा कहीं का, हमारे मुख्यमंत्री का तू बोलेगा तू।
और तुलना ये भी किया कि लालू जी जिस तरह से महिलाओं के उत्थान के लिए बहुत सारा काम किए, तो लालू जी से भी मतलब हीन है नीतीश जी, इस तरह की बात कर रहे हैं।
तो लालू जी महिलाओं के लिए इतना अच्छा काम किए तो अपन काहे नहीं आका के बोल देता है कि काहे जैसे ये सब उल्टा पुल्टा करके जेल भेजवाता रहता है, हैं? तो ही राजनीति जानता है। राजनीति शुरू हुआ एने से, आ जान रहा है तू भिखमंगा के औलाद, भिक्षाम देही खाली कहो बहू रहा, भिक्षाम देही करके पेट चलाते हो, चल रहा है भिक्षा की जगह पे शिक्षा देने के लिए।
तो वो राजनीतिक व्यक्ति नहीं है, संत हो वो राजनीति से काहे जोड़ रहे हैं उनको?
अरे लंठ है एक नंबर के। अब संत कहते हैं राजनीति तो उसको कर ही नहीं आता है, वो खाली भिक्षा मांगता है, खाली भिक्षा मांगेगा, खाली भिक्षाम देही।
हम्म
अरे बहू रहा आते ही नहीं, ये कौन सिस्टम है रे?
मैंने शिक्षा भी हम ही दे, भिक्षा भी हम ही दे, बहु रहा कहीं के। अब बोलेगा लाट पट तुम जर के थूरिए देंगे हम लठिया से।
आप लोग भिक्षा थोड़ी पल रहा है सिर्फ।
आओ आओ से पल रहा है। अरे जितने भी बैकवर्ड समाज के लोग, एस सी एस टी समाज के लोग हैं, वही लोग ना भिक्षा देते थे, सब पलता है।
हम्म
तो या जो सवर्ण समाज में भी जो लोग हैं वो लोग भी भिक्षा देते हैं इन लोग को, तभी ना पलता है सब।
लेकिन आबादी ज़्यादा है S C S T O B C के लोग ज़्यादा।
हाँ, हम हम लोग ज़्यादा भिक्षा दे देते हैं तब, इसीलिए तो हम लोग को नहीं पढ़ने दिया, ये सब मैंने गुमराह किया, और गुमराह करके ये सब मैंने अशिक्षा के दलदल में हम लोग को ढकेलता रहा।
हम्म हम्म
जब बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर पढ़ लिख करके संविधान लिखे तब ना हम लोग को पता चला जी कि कितना गड़बड़ सड़बड़ कर रहा है। परम आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी उस संविधान के तहत आर्थिक सामाजिक न्याय दिलाए तब ना जाकर के, नहीं तो कोई हम लोगों को सोफा पर आओ माने खटिया पर बैठने देता था ये सब।
हम्म
तब ये सब वर्ण में बांट दिया था कि फलना शूद्र है, फलना वो है वो है, आ तो ही बड़का शूद्र है रे, हैं अशुद्धवा कहीं के, चलनिया दूसरे बढ़निया के।
तो चलिए, तो आपने साफ तौर पर सुना, हमारे साथ में Santosh Renu Yadav जी थे। इन्होंने साफ तौर पे कहा कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जो बातें कही कि जनसंख्या नियंत्रण, महिला उत्थान की जब बातें बातें उन्होंने सदन में जब रखा तो लोगों को समझाने का प्रयास कर रहे थे कि आए दिन आपको समझना होगा कि बिहार में किस तरह से बेरोजगारी, महंगाई जो है, और कहीं ना कहीं महिलाएं जो आज तक पढ़ लिख गई हैं, वो समझदार हो गई हैं, वो चीज़ों को समझ रही हैं कि जनसंख्या जो नियंत्रण नहीं किया जा सकता, इसके कारण जो क्या कुछ झेलना पड़ता है ये आप साफ तौर पर समझ सकते हैं। लेकिन इस पे हालांकि बात कर लेने, बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने माफ़ी भी मांगा है कि अगर मेरी बात से किसी को तकलीफ हुई है तो मैं क्षमा चाहता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ आप लोगों से। लेकिन कुछ लोग जो हैं, गोदी मीडिया, तमाम तरह के जो लोग हैं, वो कुछ नेता हैं, इनकी दाल नहीं गल रही है, लोगों को हजम नहीं हो रहा है, क्योंकि जिस Nitish Kumar ने पचास परसेंट आरक्षण से महिलाओं को पचास परसेंट आरक्षण जो जो थी उसको पचहत्तर परसेंट आरक्षण की जब उन्होंने बात करी सदन में, तब उस समय महिलाओं के उत्थान की भी लोग बात नहीं करा। लेकिन अब समझिए किस तरह से एक Nitish Kumar जिस तरह से महिलाओं के उत्थान की बात कर रहे थे, उसके बाद उनका बयान को तोड़ मरोड़ के लोग पेश कर रहे हैं कि Nitish Kumar महिलाओं के प्रति आपत्तिजनक इन्होंने बात कहा, आपत्ति जता रहे हैं। उन लोगों को यह भी समझना चाहिए कि सदन में पचास से पचहत्तर परसेंट महिलाओं को जो आरक्षण की बात कहें वो Nitish Kumar ही हैं। बाकी इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है वो प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा।